नमस्कार, स्वागत है आपका Anil Computers की फ्री ऑनलाइन क्लासेस में। आज की क्लास में हम सीखेंगे c language में Pointer क्या होता है, उसे कैसे यूज़ किया जाता है। तो आइए जानते हैं c language में Pointer को कैसे यूज़ किया जाता है। c language में हर एक वेरिएबल का एक मेमोरी एड्रेस होता है और उस मेमोरी एड्रेस को देखने के लिए प्रोग्रामर को वेरिएबल से पहले एड्रेस ऑपरेटर का यूज़ करना होता है। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर लिया int a, printf address of a is percent d comma address of a। तो वो क्या करेगा, हमने यहाँ पर सिर्फ a डिक्लेयर किया हुआ है, उसकी कोई वैल्यू यहाँ पर असाइन नहीं की और यहाँ पर हमने प्रिंट क्या कर दिया, एड्रेस ऑफ ए, यानी जो कंपाइलर में ए का एड्रेस है वो हमें प्रिंट करना है, तो address of a is equal to वो जो भी एड्रेस होगा उस वेरिएबल का वो प्रिंट कर देता है। इसी मेमोरी एड्रेस की मदद से वेरिएबल की वैल्यू को एक्सेस किया जाता है, इसे हम Pointer कहते हैं। Pointer किसी दूसरे वेरिएबल का एड्रेस होल्ड करके रखता है। हर एक वेरिएबल का एक एड्रेस होता है, जब वेरिएबल डिक्लेयर होता है तभी उसका एक मेमोरी लोकेशन पर वो स्टोर भी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने लिया int a is equal to ten, तो वेरिएबल और लोकेशन का नेम हो गया ए, वेरिएबल की वैल्यू जो है वो टेन और उसका जो मेमोरी एड्रेस होगा वो आपको यहाँ पर प्रिंट करता है, यानी वो कंपाइलर ऑटोमेटिकली ले लेता है। सिंटैक्स फॉर Pointer डिक्लेरेशन, तो सबसे फर्स्ट आता है डेटा टाइप। Pointer के लिए हम स्टार का आइकन यूज करते हैं और फिर then pointer name. Example of pointer declaration करें तो int pointer one, star pointer one, character star pointer two, float star pointer three, double star pointer four. तो ये हमारा इंटीजर Pointer वेरिएबल है, ये हमारा कैरेक्टर का है, ये फ्लोट का है और ये डबल का है, क्योंकि डेटा टाइप हमारा वो चल रहा है। तो इंटीजर का होगा तो वो इंटीजर की वैल्यू एक्सेस करेगा, कैरेक्टर का होगा तो कैरेक्टर की वैल्यू एक्सेस करेगा। फिर फुल एग्जांपल फॉर Pointer की बात करें तो यहाँ पर हमने हेडर फाइल इंक्लूड किया इंट में, int a is equal to ten, int pointer p, integer का Pointer वेरिएबल बना। फिर pointer is equal to address of a, pointer के अंदर हमने क्या किया, ए का जो एड्रेस है उसको पुटअप करा दिया। तो पहले हम ए की वैल्यू को प्रिंट करेंगे, फिर यहाँ पर address of a is percent U P T R, तो वो यहाँ पर Pointer की वैल्यू यानी जो ए का एड्रेस होगा वो Pointer में असाइन करेगा, तो उसका आउटपुट होगा value of a is ten, address of a is, जो भी एड्रेस होगा कंपाइलर के अकॉर्डिंग वो ले लेता है। Pointer के दो मेथड्स होते हैं, सबसे फर्स्ट आता है रेफरेंसिंग ऑपरेटर और एक होता है dereferencing operator. Referencing operator, referencing मतलब किसी दूसरे वेरिएबल का एड्रेस होल्ड करके रखना होता है। हर वेरिएबल का एड्रेस होल्ड करने के लिए जिसका एड्रेस होल्ड करना है और जिस Pointer वेरिएबल में होल्ड करना है उन दोनों का डेटा टाइप सेम होना चाहिए।
For example int a is equals to ten, int pointer p और ptr is equals to address of a. तो address of a store in pointer, तो हमारा जो ए का एड्रेस है वो कहाँ पर स्टोर हो रहा है, pointer के अंदर। ऐसे होता है हमारा डी रेफरेंसिंग ऑपरेटर। डी रेफरेंसिंग में एड्रेस यानी स्टार का सिंबल यूज किया जाता है। Pointer में इसे डी रेफरेंसिंग ऑपरेटर कहते हैं। डी रेफरेंसिंग में Pointer में स्टोर किए गए वैल्यू को एक्सेस किया जाता है। तो हमने यहाँ लिखा है int a is equal to ten, int pointer यानी इंटीजर का Pointer बना, फिर pointer is equal to address of a यानी Pointer किसके बराबर है, ए के एड्रेस के बराबर है। लेकिन हमने यहाँ पर क्या किया, int b is equal to star P T R, तो ये हो गया हमारा डी रेफरेंसिंग। तो printf value of b is equal to percent d comma b, तो इसका आउटपुट आएगा टेन, यानी हमारी जो ए की वैल्यू है वो Pointer में असाइन है, इंटीजर का Pointer है इसलिए तो Pointer की जो वैल्यू होगी वो भी यहाँ पर टेन प्रिंट कर देगा।